2022 विधानसभा चुनाव की तारीखें तय तो हो चुकी हैं और प्रदेश की जनता इन चुनावों को लेकर क्या सोच रही है, जनता इस समय चुनाव को लेकर कितनी तैयार है, इसको लेकर हमारे संवाददाता योगेश सेमवाल ने मसूरी विधानसभा और संवाददाता उपेंद्र राणा ने रायपुर विधानसभा में जाकर हमारे खास कार्यक्रम जनसंवाद के तहत आम लोगों से बातचीत की और जनता का मूड क्या है उसको टटोला है। देखिए जरा।
उत्तराखंड के विधानसभा चुनाव की तारीखें तय हो चुकी हैं और अब अगर बात करें तो उल्टी गिनती भी राजनीतिक दलों की शुरू हो चुकी है, क्योंकि बहुत कम समय है और उस समय में उन लोगों को आम लोगों के पास भी जाना है, अपनी बातें भी रखनी है, सत्ता में जो काबिज है उन्हें बताना है कि आखिर हम फिर क्यों सत्ता में आना चाहते हैं और आप लोग हमें वोट क्यों दें। तो जो विपक्ष में है वो भी बताएंगे आम जनता को कि आखिर आप हमें क्यों वोट दें ताकि हम सत्ता में आ सकें। वहीं आपका पसंदीदा चैनल नेटवर्क10 उत्तराखंड का चुनावी संवाद लेकर आया है मसूरी विधानसभा में। अभी हम मसूरी विधानसभा में हैं और यहाँ के लोगों से जानने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर ये क्या सोचते हैं, ये क्या समझते हैं। सबसे पहले हमारे साथ अंकल जी हैं, उनसे ही बात करते हैं। अंकल जी, आपको क्या लगता है कि अब किसकी सरकार चाहिए? क्या आप मौजूदा सरकार से संतुष्ट हैं या फिर आप चाहते हैं कि बदलाव की जरूरत है?
देखिए, इस समय जो है बदलाव की बहुत आवश्यकता है, क्योंकि महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई, रोज़गार लोगों को नहीं है और मज़दूर सब बेकार लोग हैं, तो इसलिए हम परिवर्तन चाहते हैं।
लगातार हम मसूरी विधानसभा में लोगों से बातचीत कर रहे हैं और जानने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर वो क्या सोच रहे हैं, इस बार के विधानसभा चुनाव को कैसे देख रहे हैं। हमारे साथ एक और अंकल जी जुड़े हैं, इनसे जानते हैं। अंकल जी, आपको क्या लग रहा है चुनाव इस बार कैसे हो रहे हैं?
इस बार खिचड़ी पकेगी,
क्यों खिचड़ी क्यों पकेगी खिचड़ी?
क्योंकि हर आदमी मेरे पास गाड़ी है, मेरे पास काम नहीं है।
अच्छा, ये बताइए, आपके विधायक ने जो मंत्री भी हैं, उन्होंने कैसा काम का किया है यहाँ पे?
उन्होंने तो अपने क्षेत्र में करीब करीब ठीक ही काम करा है।
हाँ, सड़कें सही है आपकी?
हमारे हाँ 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 पानी आ रहा है, सड़कें।
पानी आ रहा है आपके यहाँ पे? जी जी जी, आप जी।
वो हमारे ऐसे हैं कि बस एक बार बोलना होता है उनको, उन्हें भी ना जाके बोले, उनके कार्यकर्ता को बोले, वो तुरंत हमारी मदद करने आ जाते हैं।
हम्म। अच्छा, तो आप अपने विधायक से खुश हैं यहाँ पे?
हम मंत्री से खुश हैं उनसे, हमारे मंत्री जी हैं वो।
अच्छा, और सड़क वड़क सब सही है?
सब सही है। हमारी
और सरकार क्या लग रही है आपको, सरकार किसकी आ रही है अगर सरकार की बात करें पूरे प्रदेश में तो?
<laughs> सरकार तो अभी पता चलेगा बाद में, अब अभी हम क्या बोल सकते हैं।
अच्छा,
हमारी सरकार वही आ जाए जो थे।
बदलना चाहिए कुछ।
क्यों क्यों बदलना चाहिए?
देखो बहुत कुछ देख लिया है, जैसे हम सुनते हैं कि दिल्ली में ऐसे ऐसे हर चीज़ फैसिलिटी मिल रही है कि सरकार वो बनी, और वहाँ के रहने वाले भी बताते हैं हमारे अपने रिश्तेदार सब कुछ हो रहा हैगा।
हाँ हाँ,
दो पार्टियां तो चल चली आ रही हैं, कब से देख रहे हैं हम।
तो क्या आप इस बार तीसरी पार्टी के सोच रहे हैं?
नहीं, हम तो क्या सोचें, आई हैगी तो हमें क्या ये तो देखना पड़ेगा, वक्त जैसे चलेगा।
यहाँ यहाँ के विधायक की बात करें, मंत्री भी हैं वो, उनके कामकाज को आप कैसे देखते हैं?
देखो जी, कुछ तो ठीक भी चल रहे हैं, कुछ तो कुछ तो जो भी ठीक भी चल रहा हैगा, आगे कुछ कह नहीं सकते कि।
हम लगातार मसूरी विधानसभा के लोगों से बातचीत कर रहे हैं, जानने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ और लोग हमारे साथ जुड़े हैं। पहले एक अंकल जी हैं, इनसे ही बात करते हैं। अंकल जी, क्या लग रहा है आपको कि आपके विधानसभा में कितना काम हुआ है?
हमारे हिसाब से तो कुछ काम नहीं हुआ।
आपको क्या लग रहा है, क्या स्थिति है इस बार चुनाव की?
स्थिति फिफ्टी फिफ्टी होनी चाहिए अब की बार केजरीवाल में और उसमें बीजेपी में।
अच्छा, कांग्रेस में कुछ नहीं?
कांग्रेस को तो दूर तक दूरबीन से देखने में भी शायद नज़र ना आए, क्योंकि कोई लीडर तो होना चाहिए पार्टी को चलाने के लिए। जो लीडर हैं वो कैमरे में पकड़े जाते हैं, कभी वन विभाग के अफसरों को पैसे देते हुए, खुलेआम डिस्कस करते हुए, तो क्या आम जनता इन लोगों से अपनी वो रखेगी?
अच्छा, तुम्हें क्या लग रहा है कि क्या स्थिति है इस बार प्रदेश सरकार में, अगर देखें रोजगार की बात करें या और चीज़ों की बात करें तो?
रोजगार तो भैया है ही नहीं बिल्कुल भी, है ना। और महंगाई भाजपा के टाइम में इतनी महंगाई आ गई है, गरीब मतलब तेल लेने भी जा रहा है तो तेल भी नहीं ले पा रहा है, और ऊपर से उसको खाने पीने का बहुत प्रॉब्लम हो रही है।
हम्म। तो किसको दे रहे हो वोट, है क्या लग रहा है कि?
देखो वोट तो देखो सरकार तो कोई भी बने, लेकिन मेन चीज़ काम करे। काम कोई सी भी सरकार नहीं करती है। जब मेन चीज़ इनका चुनाव का टाइम आता है तो फिर भागती है पब्लिक के पास, आज मेरे साथ चल लो, आज मेरे साथ चल लो, आज ये कर लो, वो कर लो। बेरोजगारी बहुत है।
मतलब आपको क्या लगता है कि क्या सब कुछ सही है या परिवर्तन की जरूरत है? सरकार, मौजूदा सरकार से आप संतुष्ट हैं क्या?
नहीं भाई साहब, परिवर्तन तो चाह ही रहे हैं कि महंगाई बहुत हो गई है और जो है रोज़गार नहीं है ऊपर से, तो इसलिए जो है परिवर्तन बहुत ज़रूरी है।
तो आपको लग रहा है कि क्या शिक्षा की बात करें या फिर सड़कों की बात करें, ये स्थिति कैसी है अभी यहाँ में?
शिक्षा की स्थिति तो ठीक है, सड़कें भी ठीक हैं।
लेकिन फिर भी आपको परिवर्तन चाहिए। देखिए और लोग भी हैं, कुछ इनसे भी बात करते हैं यहाँ पे भी भाई आपको क्या लगता है कि, कि क्या लग रहा है कि कैसा है, अगर चुनावी की बात करें, चुनावी संग्राम की बात करें, तो आपको क्या लग रहा है कि इस समय कैसी स्थिति है?
सर चेंजिंग चाहते हैं सब हम लोग जी।
चेंजिंग चाहते क्यों, क्या आपको क्यों लग रहा है कि चेंज की बहुत ज़रूरत है?
बस महंगाई, बेरोजगारी।
लगातार जो है यहाँ पर बातचीत की, पिछले बार जो जब चुनाव हुए थे तो कई सारे वायदे भी तो किए होंगे, उन वायदों को आप कैसे देख रहे हैं?
उन वायदों पे कोई भी अमल नहीं हुआ अभी आज तक। सारी कोरी घोषणाएँ हुई।
हर किसी का अपना अपने यहाँ पर सुझाव सामने आए, हर कोई किसी की नाराज़गी भी सामने आए तो कोई संतुष्ट भी नजर आया। अब लगातार हम अब इस कार्यक्रम में नए नए लोगों से मिलते रहेंगे, नई नई विधानसभाओं में जाएंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर वो क्या सोच रहे हैं, वो अपने विधायक को किस तरह से देखते हैं, वो विपक्ष को कैसे देख रहे हैं, और साथ ही प्रदेश सरकार या फिर जो प्रदेश में विपक्ष में बैठी है वो उसको किस तरह से देख रहे हैं और समझ रहे हैं। मेरे सहयोगी सुनील के साथ में योगेश सेमवाल, नेटवर्क 10 देहरादून।